दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Akshayvashisht चैनल पर, जहां पर हम आपको ऐसे पैरानॉर्मल और रियल हॉरर इंसिडेंट्स के बारे में बताते हैं जो हमारे सब्सक्राइबर और हमारे फॉलोअर हमारे साथ शेयर करते हैं instagram और gmail आईडी पे। आज का जो इंसिडेंट है ये दिल्ली का इंसिडेंट है जिसे हमें निखिल ने बताया और निखिल ने बताया कि ये घटना उनके साथ हुई थी संजय वन के पास। संजय वन दिल्ली की one of the most haunted locations में से आती है। कुछ लोग इसे हॉन्टेड मानते भी हैं और कुछ लोग इसे हॉन्टेड नहीं भी मानते, लेकिन आज जो आप कहानी सुनने वाले हैं उसे मैं निखिल के किरदार में ही आपको बताऊंगा। इससे पहले instagram को जो आपने प्यार दिया है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अप्रॉक्सीमेटली वन एट्टी के फॉलोअर्स हमारे हो चुके हैं। तो यूट्यूब को आप प्यार दे रहे हो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, कहानी की ओर चलते हैं। मेरा नाम निखिल है, मैं दिल्ली में रहता हूँ, मेरी उम्र 25 साल है और ये घटना मेरे साथ 2 साल पहले हुई थी। मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन कर रहा था। मेरे साथ मेरे 2 दोस्त और थे जो बचपन से ही साथ थे, लेकिन उनका और मेरा व्यवहार थोड़ा अलग था। मैं अकेला रहना थोड़ा ज़्यादा पसंद करता था उनके मुकाबले, वो लोग घूमना फिरना ज़्यादा पसंद करते थे। ये बात है 2021 की, फ्राइडे का डे था और शाम को दोस्तों ने प्लान बनाया था कि कहीं बाइक पे गेड़ी मार के आएंगे, घूमने जाएंगे। मैंने भी उनको हाँ बोल दिया। 2 बाइक्स थी, एक पे मैं था और एक पे वो दोनों थे। तो मैं वसंत कुंज में रहता हूँ, वसंत कुंज में ही मेरी परवरिश हुई और बचपन से ही मैं वसंत कुंज में रहता हूँ। हमारे यहाँ से संजय वन 25 मिनट की दूरी पे है। जब शाम को हम संजय वन के पास से निकल रहे थे तो संजय वन के बारे में बस मैंने सुना ही था। मेरे दोस्तों ने साइड में ही कहीं पे बाइक लगाई और वो चाय पीने के लिए बोलने लगे। हालांकि मैंने संजय वन को कभी इतने ध्यान से देखा नहीं था, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना चाय पी ली जाए, दोस्त बोल रहे हैं तो। मैं उतरा उनके साथ, उन्होंने अपनी चाय और सिगरेट ली, मैंने सिर्फ चाय ली और चाय पीने लगा। तभी मेरा ध्यान संजय वन के जंगल पे गया। मैंने चाय वाले से पूछा कि भैया ये इतना बड़ा जंगल? चाय वाले ने बोला बेटा ये 10 किलोमीटर से बड़ा जंगल है और रात को यहाँ पर कोई भी आता जाता नहीं है। लेकिन जब मैं संजय वन को देख रहा था मेरी नज़र उससे हट नहीं रही थी। मैं बहुत ज़्यादा खो सा गया था संजय वन में। एक बारी को मेरा मन करा कि मैं अपने दोस्तों को बोलूँ कि चलो ना एक बार संजय वन देखने चलते हैं। फिर मैंने सोचा कि ठीक नहीं होगा क्योंकि अभी तो हम घूमने निकले हैं, शॉपिंग भी करनी है। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन ये चीज़ तो मैं फ़ील कर रहा था कि जैसे संजय वन मुझे अपनी तरफ खींच रहा है। उसके बाद हमने वहाँ से चाय सिगरेट पी और हम वहाँ से निकल गए।
मैं अपने घर आ गया फ्राइडे इवनिंग में, लेकिन घूमने में हम इतने मस्त हो गए थे कि हमने शॉपिंग के बारे में ज़्यादा सोचा ही नहीं। तो फाइनली संडे को मैं उठा और उठने के बाद मैंने सोचा यार आज का दिन मेरे पास है और बाहर अच्छा क्राउड भी होगा तो कुछ नए दोस्त भी मिल सकते हैं और थोड़ा सा नया इंटरेक्शन भी मिल सकता है। सो मैं शॉपिंग करने के लिए मॉल में गया, जो कि वसंत कुंज के आगे ही था। वहाँ पर घूमते टाइम पता नहीं क्यों पिछले दो दिन से मेरे दिमाग में संजय वन के बारे में ही चले जा रहा था। मन कर रहा था कि एक बार संजय वन को अंदर से देख के आऊँ, लेकिन फिर चाय वाले की बात भी दिमाग में आ रही थी कि यहाँ पर इवनिंग में कोई आता नहीं है। लेकिन इसी चीज़ ने पता नहीं क्यों मेरी क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ा दी थी कि वहाँ पर एक्चुअल में ऐसा हुआ क्या था जिसकी वजह से संजय वन में कोई भी शाम को जाता नहीं था। मैंने गूगल पे चेक किया तो बहुत सारी ऐसी स्टोरीज़ मुझे मिली जैसे वो हॉन्टेड है, वहाँ पर अजीब अजीब से किस्से भी होते हैं। लेकिन एक जगह पर यह भी दिखा कि वहाँ पर चोर और जो जेब कतरे होते हैं वो सब भी वहाँ पर होते हैं। थोड़ा सुन के डर तो लग रहा था, लेकिन सोचा कि क्यों ना एक बार हो के आऊँ। फिर दिमाग से इस बात को निकाल दिया। संडे को जब मैं शॉपिंग करने गया मॉल में तो शाम को साढ़े पाँच बजे गया था मैं। आते आते साढ़े नौ बज गए थे मुझे, क्योंकि मैं कपड़े थोड़े से देख कर ख़रीदता हूँ, रेट भी और अपने अकॉर्डिंग भी। जब मैं मॉल से वापस आ रहा था तो मेरी नज़र अचानक से संजय वन के गेट पे पड़ी। मैंने सोचा यार थोड़ी सी क्यूरियोसिटी बन रही है देखने की, एक बार चल के देखूं। मैंने संजय वन के गेट के आगे थोड़ा सा बाइक लगाई और मेरे हाथ में सारा सामान था। मैं लेके संजय वन की ओर चल पड़ा और शायद ये मेरी एक बहुत बड़ी भूल थी। मेरे हिसाब से उस टाइम जो मुझे लग रहा था आज वैसा बिल्कुल भी नहीं लगता। खैर, मैं जब संजय वन के पास पहुंचा तो मुझे ऐसा लगा जैसे कोई चीज़ मुझे बहुत खींच रही है। हालांकि मेरे दिमाग में ये था कि मैं बहुत ज़्यादा अंदर नहीं जाऊंगा, लेकिन दिमाग में इतना तो था कि एक बार तो नज़र मारनी चाहिए, ऐसा क्या है संजय वन के बारे में जो ये इतना ज़्यादा हॉन्टेड है। पच्चीस साल के हिसाब से शायद मैं ज़्यादा नादान था आज अगर मैं समझता हूँ इस चीज़ को। मैंने संजय वन में कदम रखा और एक अजीब सी हवा जैसे मुझे बहुत अपनी तरफ खींच रही थी। बहुत ठंडी सी हवा, जैसे बहुत खुला एरिया, और वो खुला ही था, दस किलोमीटर से बड़ा जंगल था, तो मेरे लिए तो बहुत खुला था वो। मैंने धीरे धीरे चलना शुरू करा तो मुझे समझ नहीं आया कि मेरे कदम अंदर जाने से रुक क्यों नहीं पा रहे। बहुत चमचमाहट सी थी, आज भी बताता हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बहुत चमचमाती शाम, साढ़े नौ बजे का वक्त। धीरे धीरे मैंने अंदर चलना शुरू करा तो देखा लेफ्ट हैंड साइड में एक मज़ार है, जिसको देख के थोड़ी बहुत पॉजिटिविटी आई। फिर मैंने सोचा कि क्यों हॉन्टेड बनाया हुआ है इसे। अंदर से मुझे एक अजीब सी आवाज़ आई जैसे मैं अकेला नहीं हूँ, कोई और भी है। मुझे लगा शायद कुछ मज़दूर होंगे या फिर कोई घूम रहा होगा ऐसे ही मेरी तरह। मैंने थोड़ा सा अंदर जाना शुरू करा कम से कम सौ मीटर अंदर आ गया था मैं। अब सुनने में ऐसा लगता है कि सौ मीटर बहुत ज़्यादा है, लेकिन संजय वन की खूबसूरती आपको अंदर जाने से रोक नहीं पाएगी। मैं धीरे धीरे अंदर गया तो अचानक से मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे पीछे कोई है। मैं घूमा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। हवा अपना काम बहुत अच्छे से कर रही थी। मतलब ऐसा लग रहा था जैसे मैं पहली बार किसी खुली जगह पर आया हूँ। ऐसा तो मैंने कभी मनाली मसूरी में भी फील नहीं किया था जब मैं कभी ट्रिप पे गया था। संजय वन में वो जो हवाएं मुझे लग रही थी वो बहुत ही ज़्यादा नेचर से रिलेटेड थी, बहुत ज़्यादा फ्रेश और अपनापन सा फील करा रही थी। मैं धीरे धीरे अंदर जाने लगा तो मुझे पानी बहने की आवाज़ आने लगी, जैसे वहाँ पर कोई पानी बह रहा है, जैसे कोई छोटी सी झील हो। और उसे सुन के मुझे लगा कि यार देखना बनता है। अंदर जाने पे मुझे मेरे पीछे से एक आवाज़ आई, जैसे मानो कोई मुझे बुला रहे हैं। एकदम से आवाज़ आई। मैं जस्ट पलट के देखा और मैंने देखा अब जब जिस तरफ मैं देख रहा हूँ वहाँ कोई नहीं है। अब मेरे पीछे से एकदम से आवाज़ आई
निखिल, तुम्हारे
और ये सुन के जैसे मेरी आत्मा सी निकल गई और मैं बस जम गया। मुझे आज भी याद है कि मेरा सामान मेरे हाथ से गिर चुका था, क्योंकि मैं फटाफट मोबाइल निकालने के लिए अपनी जेब में हाथ डालने वाला था। मैं थोड़ा थोड़ा पीछे होने लगा तो मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मेरी तरफ आ रहा है और घुर्राने की आवाज़ आने लगी, जैसे अभी मेरे हलक में सब कुछ फंस गया है। उस वक्त भी मेरा वही हाल था। धीरे धीरे मैं पीछे होने लगा तो एकदम से मेरा फ़ोन बजा, जिसको सुन के मैं बहुत बुरी तरीके से डर गया। वो फ़ोन मेरे हाथ से छूट कर ज़मीन पे गिर गया और मैंने जैसे ही फ़ोन उठाया, सामने देखा कि कोई बहुत बड़ी चीज़, जैसे मानो आठ फीट की कोई चीज़ मेरे सामने खड़ी है और अपनी आवाज़ में बोल रही है कि
इतने दिनों बाद कैसे आना हुआ?
मैं बुरी तरीके से घबरा गया था। मैं अभी भी उन चीज़ों को सोचता हूँ, मैं समझ नहीं पाता कि मैं क्या बोलूँ। मैंने कैसे न कैसे अपने आप को संभाला, लेकिन एक चीज़ जो मैं कर नहीं पा रहा था, मेरे पैर जम गए थे, मैं चल नहीं पा रहा था। मेरा सामान मेरे सामने गिरा हुआ था, मैं उठा नहीं पा रहा था और वो चीज़ धीरे धीरे मेरे सामने आ रही थी। मैंने फ़ोन देखा, मेरा फ़ोन घर से आ रहा था, उस पर लिखा था होम, लेकिन मैं कुछ कर नहीं पा रहा था, मेरे हाथ भी नहीं चल रहे थे। फ़ोन एकदम से बंद हुआ। मैंने फ्लैश ऑन करने की कोशिश की, एकदम से वो आवाज़ मेरे बिल्कुल पास आ गई
कि आज बचकर कैसे जाओगे?
इतना सुनने के बाद मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और थोड़ा सा भगवान को याद करने लगा। इतने में फ़ोन दोबारा बजा। जो चीज़ मेरे सामने थी उसने मुझे चिल्ला के बोला कि इसे
बंद कर दो।
मैं बुरी तरीके से डर चुका था, बहुत बुरी तरीके से। शायद मेरी जगह कोई कमज़ोर दिल का होता तो वहाँ पर अपना दम तोड़ देता। मैंने भागने की कोशिश करी, जैसे ही मैं पीछे मुड़ा एकदम से किसी ने मुझे खींचा और मेरे सर पे कोई चीज़ मार दी। आखिरी वक्त में मुझे बस इतना याद था कि मैंने एक बार अपने सर पे हाथ लगाया था और वहाँ पर कुछ लाल लाल था और फिर मैं वहाँ पर बेहोश हो गया।
जब अगली बार मेरी आँख खुली, मैं हॉस्पिटल में था। शायद रात को या सुबह, मुझे नहीं पता, क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा खून बह गया था। किसी ने मुझे उठाने की कोशिश करी और मैं नहीं उठाया तो उसने पुलिस को बुलाया। पुलिस वालों ने कैसे न कैसे मेरे घर वालों को कांटेक्ट किया, क्योंकि एक मिसिंग फ़ाइल भी शायद मेरे घर वालों ने रजिस्टर्ड कराई थी। मुझे हॉस्पिटल में ले जाया गया और मुझे चौदह टाके लगे। किसी ने मेरे सर पे बहुत तेज़ी से कुछ मारा था, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा खून बहा और मैं वहीं पे बेहोश हो गया। जब मैंने घर वालों को बताया तो वहाँ पर एक पुलिस वाले अंकल भी खड़े थे जो बहुत बुज़ुर्ग थे। उन्होंने बताया कि कुछ टाइम पहले वहाँ पर एक लड़का लड़की एक ट्रैफिक वाले अंकल को कुछ बोलकर भागे थे। तो वो लड़का लड़की जब उनसे बहस करके आगे निकले तो ट्रैफिक वाले अंकल उन्हें फॉलो कर रहे थे और संजय वन के पास आके उस लड़के ने शायद उन अंकल के गले पे चाबी मार दी थी। उसने शायद ज़्यादा पी रखी थी उस लड़के ने जिसने चाबी मारी थी, और वो ट्रैफिक वाले अंकल वहीं पर मर गए थे। और वो जो लड़की उस लड़के के साथ थी, वो लड़का उसे भी उस संजय वन में ही छोड़ के चला गया था और उन दोनों की आत्माएं आज भी संजय वन में भटकती है। दोस्तों, मैं तो बयां भी नहीं कर सकता कि मुझे उस दिन के बाद जब मैं संजय वन के बारे में सुनता हूँ, खैर कभी-कभी मैं जब सोता हूँ तो मुझे संजय वन के बारे में बुरे बुरे सपने आते हैं। कभी-कभी वो आठ फीट का इंसान भी मुझे दिखता है जो मुझे आज भी संजय वन बुला रहा है। मैंने तो सोचा था शायद मैं नेचर के करीब जा रहा हूँ, तो मुझे क्या पता था जंगल पे किसी और का राज है। फ़िलहाल मेरे घर वाले मुझे बहुत ध्यान से रखते हैं और मैं ऐसी जगह पे आप बिल्कुल जाना पसंद नहीं करता। मैं चाहूँगा कि आप भी थोड़ा इन चीज़ों से दूर रहें। दोस्तों, जब निखिल ने मुझे एक कहानी बताई थी, मैं सोच के दंग रह गया था। मैं काफ़ी हैरान था कि खुलेआम ये चीज़ें होती है। और वैसे भी संजय वन के बारे में तो मैंने बहुत सुना है कि वो one of the most haunted location in Delhi में आता है और इतना बड़ा जंगल है तो ऑब्वियसली हो सकता है कि वहाँ पे कुछ ना कुछ क्राइम हो, क्रिमिनल्स हो, या क्या पता संजय वन में निखिल के ऊपर किसी ने अटैक किया हो या फिर किसी चोर ने कुछ करा हो, क्योंकि ये तो पता चला कि उसके बाद सामान तो मिला नहीं, और लेकिन निखिल का पर्स और फ़ोन उसके पास ही था। सो क्या था वो अभी तक समझ नहीं आया, लेकिन आप लोग कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं। और इसके बाद मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आपके साथ ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ हो या आपके फैमिली मेम्बर्स रिलेटिव्स में हुआ तो आप हमें instagram आईडी पे या gmail के थ्रू भेज सकते हैं। हम Akshayvashisht शेयर करूँगा अपनी आवाज़ में। तब तक के लिए stay tuned with the channel.